फ़ादर ऑफ मेडिसिन हिप्पोक्रेटीस के चौंतीस प्रेरक कथन। जहां कहीं भी चिकित्सा की कला से प्रेम किया जाता है, वहां मानवता के लिए भी प्रेम होता है। फिजिशियन इलाज करता है, लेकिन प्रकृति ठीक करती है। अगर खाने या व्यायाम में कोई कमी होगी तो शरीर बीमार हो जाएगा। दो चीजों की आदत डालिए, मदद करने की या कम से कम कोई नुकसान न पहुंचाने की। ये जानना कहीं ज्यादा जरूरी है कि किस तरह के व्यक्ति को बीमारी है, बजाय इसके कि व्यक्ति को किस तरह की बीमारी है। स्वस्थ रहने का रास्ता है रोज एरोमेटिक बाथ और सेंटेड मसाज लेना। सारी बीमारियां पेट से शुरू होती हैं। जिस तरह से भोजन की वजह से क्रोनिक डिजीज होती है, उसी तरह से ये सबसे अच्छा क्योर भी हो सकता है। इंसान की डाइट का हर एक तत्व उसके शरीर पर असर डालता है और किसी न किसी तरह उसे चेंज करता है और इन्हीं बदलावों पर उसका पूरा जीवन निर्भर करता है। प्रकृति खुद में सबसे अच्छी चिकित्सक है। दवाइयों को केमिस्ट के पॉट में छोड़ दें अगर आप मरीज को खाने से ठीक कर सकते हैं। टहलना इंसान की सबसे अच्छी दवा है। बुद्धिमान व्यक्ति को स्वास्थ्य को सबसे बड़ा मानवीय आशीर्वाद मानना चाहिए। भोजन को अपनी दवा बनने दीजिए। स्वस्थ होना समय का मामला है, लेकिन कभी-कभी ये अवसर की भी बात है। हमारे अंदर की प्राकृतिक ताकतें बीमारियों की सच्ची आरोग्य साधक होती हैं। प्रार्थना सचमुच अच्छी है, लेकिन भगवान को पुकारते समय इंसान को खुद अपना हाथ बढ़ाना चाहिए। जिंदगी इतनी छोटी है, कारीगरी सीखना इतना लंबा। जब भी डॉक्टर सही ना कर सके, उसे खराब करने से रोका जाना चाहिए। मरीजों की गलतियों पर भी ध्यान रखिए, जो अक्सर उन्हें बताई गई चीजें लेने के बारे में झूठ बुलवाता है। बिना ज्योतिष के ज्ञान के एक फिजिशियन को खुद को फिजिशियन कहने का अधिकार नहीं है। दरअसल दो चीजें हैं, ज्ञान और मत। पहले से ज्ञान आता है, दूसरे से अज्ञान। अगर आप खुद अपने चिकित्सक नहीं हैं तो आप मूर्ख हैं। बीमारी हमारे ऊपर बस ऐसे ही कहीं से नहीं टपक पड़ती। वे रोजाना प्रकृति के खिलाफ किए गए छोटे-छोटे पापों से उपजती है। जब पर्याप्त पाप इकट्ठा हो जाता है, अचानक से बीमारी सामने आ जाती है। हर किसी के अंदर एक डॉक्टर होता है, हमें बस उसे उसके काम में मदद करनी होती है। कला लंबी है, जिंदगी छोटी है। जरूरत से ज्यादा हर चीज प्रकृति के खिलाफ है। भोजन को अपनी औषधि और औषधि को अपना भोजन होने दो। चलना मनुष्य की सर्वोत्तम औषधि है।
अतीत की घोषणा करें, वर्तमान का निदान करें, भविष्य की भविष्यवाणी करें। जीवन छोटा है, कला लंबी है, अवसर क्षणभंगुर है, अनुभव विश्वासघाती है, निर्णय कठिन है। यदि आपका मूड खराब है तो टहलने जाएं। यदि उसके बाद भी आपका मूड खराब है तो दूसरी बार सैर पर जाएं।
Thanks for watching Inspirational Quotes, subscribe like and share.